प्रेंड्स रादे रादे जैशी किष्णा कैसे हैं आप तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो हम बनाएंगे हमारे बांगे भी हरी जी के लिए पटका तो चलिए शुरू करते हैं मैं यलो कलर से शुरू करूंगी तो पहले हम 15 चेन लेंगे एक तो तीन चार पांट अब हम क्या करें आएक्स्ट्रा दो ले लेंगे और यहां ऐसे दिखेंगे हमारी चेन होगी और दो हमने एक्स्ट्रा लिये अब हम क्या करेंगे यह तीसी चैन में ऐसे लूप लेंगे और डवल ग्रोश बना देंगे डवल ग्रोश बना देंगे और ऐसे एक्स्ट्रेन में फि्स से डवल ग्रोश बनाएंगे ऐसे हम पूरी रोग कंप्लिट कर लेंगे डवल क्रोशे की तो चलिए कर लेती हूं फिर आपको दिखाती हूं तो देखे फैंस ही यह मैंने पूरी रोग कंप्लीट कर लिए अब हम क्या करेंगे दूसरा कर लगाएंगे तो मैं पिस्ता ग्रीन कलर से शुरू करूंगी एक रोग येलो की और एक पिस्ता ग्रीन की हम लगाए करेंगे टाइट कर देंगे और टर्न करेंगे तो ऐसे किसे डवल क्रोश्य बनाएंगे लेक्स चेंड में फिस्ते डवल क्रोश्या अब कर लेंगे तो चलिए पहले कर ले दिए फिर आपको दिखाती हूं यह दिखे फ्रेंस मैंने पूरी रोग कंप्लीट कर लिए और फिर से हम क्या करेंगे तो देखे तीन लेली नेक्स चेंड में डवल क्रोश्या करेंगे फिर नेक्स चेंड में डवल क्रोश्या बनाएंगे ऐसे हम पूरी रोग कंप्लीट कर लेते हैं तो चलिए यह भी रोग कंप्लीट कर लेते हैं फिर आपको जितनी हम हमें लेंथ ही इसकी चाहिए हम उतनी बना लेते हैं तो चलिए बना लेते हूं फिर आपको दिखाती हूं तो देखे हैं मैंने पटका बनाने के रेडी लिए है यह दिखें वादा राणी की कुर्licht से की हैं जेसे इसमें डाला हुआ है यह देखें और इसकी लेंग्थ जो मैंने रेड़ी होने के बाद यह देखे साड़े चोदा के करीब है इसकी हमारा पटका बनके रेडी हो गया अब हम बनाएंगे हमारे बांके भी हरी जी के लिए पगड़ी या मुकट भी कह सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं वह देखे मैंने यलो कलर ले लिया इसी से मैं पगड़ी बनाऊंगी और अब हम क्या करेंगे ऐसे लूप लेंगे वह इसमें डवल क्रोश्य कर दूंगी इस नेक्स चैन में हम डवल क्रोश्य बनाएंगे अब्सूर्ण नेक्स चैन में हम डवल क्रोश्य बनाएंगे ऐसे ही मैं पूरी रोग को कमप्लीट कर लेती हूं तो चलिए फहले कमप्लीट कर लेते हैं फिर आवको दिखाते हूं ऐसे ओए फ्रेंट्स व्यए मैंने पूरी रोग को यह दिखी ऐसे बना ली है अब हम क्या करेंगे दूसरे रंग से डिस्था ग्रेंग से यह ऐसे से मेख रो उपर बना लूंगी कर आशे डवल क्रोश्य करते जाएंगे और एक डबल क्रोशी के ओपर असे डबल क्रोशिय करते हुए इसधे यह मैं पूरी डोक कंप्लीट कर लेती हूं तो चलिए पहले कर लेते हैं फिर आपको के दोझाते हुए तो देखे अब हम क्या करेंगे इसको ऐसे पकड़ेंगे तीन उंगलियों में और इसको ऐसे घुमा देंगे यह दिखे आप देख लीजिए आपको कितना बड़ा रखना है यह दिखे और इसको ऐसे लेके यहां से हम इसको ऐसे सिल देंगे इसको आए से पकड़ेंगे इसको आए से और इसको ऐसे ब्रहुन में करते हुए तो इसको ऐसे अगड़ी को सिल लेती हो फिर आपको दिखाती हो तो दिखे फ्रेंड्स यह मैंने इसको सिल लिया है यह दिखे अच्छी तरह से अगर्व मैंने अपने भी हरी जी को डाल कर चेक करके देख लिए उनको बिल्कुर अच्छी तरह से आ गई है अब हम क्या करने इसको उपर लगाने के वह लही कलगी बनाएंगे तो यह देखे मैंने एक कलगी बनाके रखी हुई है यह मैंने कैसे बनाई वह मैं आपको बतात कि यह से हम तीन चेन लेंगे एक दो तीन और फिर से हम क्या करेंगे यह यह से एक डवल क्रोश्य बनाएंगे दो डवल क्रोश्य ने कि दो तीन डवल क्रोश्य चार डवल क्रोश्य ऐसे करके मैं इसमें 15 डवल क्रोश्य बना लूँगी चलिए बना लेती हैं फिर आपको दिखाते हूं तो देखिए इसमें मैंने 15 डवल क्रोशे बना लिए अब हम क्या करेंगे फिर से एक बार इसकी ओपर 15 के 15 डवल क्रोशे फिर से बना लेंगे तो चलिए शुरूगते तीन चेंड बनाएंगे और पहले मैं ऐसे डवल क्रोशे पी दूपर दूसे में डवल क्रोशे एसे ही मैं सभी में डवल क्रोशे कर लेती हूं चलिए पहले कर लेती हैं फिर आपको बताती हूं तो देखे फ्रेंट्स लिए मैंने इसके ऊपर सभी पर डबल क्रोशे कर लिए अब फीन चेन लेंगे एक दो तीन चेन लिए और हम क्या करेंगे इस ही में एक बार से फिर से बना लूँगी देखे फैंट्स हमने तीन चेन ले लिए नेक्स चेन में हम क्या करेंगे एक डबल क्रोशिया और सेम उसी में हम फिर से एक डबल क्रोशिया बना लेंगे ऐसे ही मैं सभी में लेजाय दो दो बार दो डबल incentiv बनालूंगे एक से मुसी में फिर से डबल क्रोशिया करके मैं पूरी और को कंप्लीट कर लेती ही चलिए भी ने कर लेती हूं फिर आपको आनके दिखाती हूं तो देखे friends यह मेरी साइब पूरी रोग कंप्लीट कर लिए मैंने first और last में मैंने एक एक डबल कोशिय बनाया और बीच में में जितनी भी चेहन आई थे उन में सभी में मैंने दो-दो डबल कोशिय बना लिए हैं अब मैं क्या करूंगे मेरे पास जितने भी डबल कोशिय हैं मैं सभी पे एक एक बार फिर से डबल कोशिय बना दूंगी तो चलिए यह रोब भी मैं कंप्लीट कर लेती हूं यह करके फिर आपको दिखाती हूं कि दीख फ्रंट लिए मैंने पूरी रॉब कंप्लेट कर लिए अब हम क्या करेंगे थी चैन है नहीं लेंगे हम पांच चेन लेंगे एक दो तीन चार पांच यह मेंने पांच चैन ले लिए और हम पहले डवल कॉर्शी में ऐसे डालेंगे निकालकर इसको ऐसे करके बंद कर देंगे फिर से पांच चैन लेंगे तीन, चार, पांच, अगर नेक्स्ट डवल कोशे में डालेंगे और निकालेंगे, अब इसको ऐसे करके, बंद कर देंगे, इसे पांच चेन लेंगे, तीन, चार, पांच, इसमें डालेंगे, निकालेंगे, फिसे पांच चेन लेंगे, तीन, चार, पांच, और नेक्स्ट कोशे में डालेंगे, और निकालेंगे, इसे, इसे, इसे रिजाइन बनता जाएगा, छोटे-छोटे, तो चलिए सभी में कर लेती हो, फिर आपको बताती हो, तो देखे, फ्रेंट्स, यह में हमारी कलगी बनके बर रेडि होगी, एक, और यह चोटी वाली, यह दिखे, यह एक मैने बहुत चोटी बनाई है, यह मैं एक, मुकर के जैसा बनाना चाती हो, यह देखे, ऐसे करके, इसका लूक ऐसे आएगा, तो चलिए मैं आपको स्टेच करके बताती हूं तो देखे फ्रेंट्स ये मैंने ऐसे ऐसे लगाई है इसको मैं यहां से ऐसे करके पीछे से सिलना शुरू करूँगी यहां इसको अच्छी दांसे टक कर लोंगी बेले यह देखे इसका लुप कुछ ऐसा आएगा यह देखे यह ऐसे आएगी इसको यह से करके यहां से ऐसे मैं सिल दूँगी यह मैंने एक साट से सिल दिया है दूसी साट से भी सिल दूँगी यहां से सिल दूँगी यहां से सिल दूँगी यहां से यहां यहां से इस अजयर वंगर्द इस अजयर से लिन्ग है इस कुछ यह मैंने इस कुछ एसे आभासे यह दिखें है यहां इसको अच्छी दासे चोड़ दूंगी मैं इसको यहां से काट देंगे तो यह देखें यह हमारा मुकट की एक कलगी लग गई है चलिए दूसरी लगा लेते हैं दूसरी हम यहां लगाएंगे इसके आगे और दूसरी हमाने लगाएंगे लिए पांके बिहरे जीका मुकट बनके रड़ी हो गया है इसको यह हमारे पांके बिहरी जीके ड्रेस बनके रड़ी हेसे ही, यह उनका पाजामा यहको बरती है यह कोड़ी मैंने पाधरानी की जैसे बनाई थी की हैं यो हमारे पाजामा यह हमारे Ho Sharmin यह वाधै कोड़ा यह से वैसे ही है जैसे लेंगे के साथ कुप्ती दुनाई थी और वो वीडियो चब कर सकते हैं और यह देखिए हमारे बिहारी जी का बटका और यह हमका मुकुठ अच्छे लगी है तो लाइक कीजिएगा शेयर केजिए और चैनल को सब्सक्राइब केजिए तो चलती हैं मिलती हैं नेक्स वीडियो में बाद रहाद एक जाशे किशनी में